नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है। आप सभी को मिलने वाली है। घर और परिवार खुशी से जूलने वाले हैं। महादेव के सभी सच्चे बाद वीडियो को एक प्यारा सा लाइक जरूर कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में सच्चे मन से जय भोलेनात जरूर लिखिएगा। देवों के देव महादेव के आशीरवात से आपकी सारी कष्ट, दुख, संकट और दुश्मन की जो बाधा हैं वह सब कुछ समाप्त होगी तो चलिए बात करते हैं। भोलेनात के आशीरवात से इतनी बड़ी खुश्खबरी मिलेगी कि आप कहोगे हे प्रभू, आपकी महिमा अपरमपार है। इतनी बड़ी खुश्खबरी आपने इतनी जल्दी दे दी। हमने तो अपने पूरे जीवन में कभी सोचा भी नहीं था। मेरे प्यारे दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए बता दें कि आपके जीवन का ये एक ऐसा महादौर शुरू होने जा रहा है जिसका आनंद आप जिंदगी भर उठाएंगे। परिवार में खुशियों का बादल चहाजाएगा। भूले नात के आशीरवात से आपके सारे कष्टों का आपकी सारी परेशानियों का अंत हो जाएगा। भूले नात आपके जिंदगी से सारी समस्याओं को दूर करने वाले हैं। जी हाँ, दोस्तों, अब आपके मन में खयाल अवश्य आ रहा होगा कि आखिर भोले नाथ आपके ऊपर इतनी दया दृष्टी किस लिए बरसा रहे हैं और इसके पीछे का रहस्य क्या है, साथ ही अगर आपको खुश खबरी मिल ही रही है तो आगे आपको कौन सी बातों को ध कि इन दिनों का यह समय आपके जीवन में भोले नाथ कुछ ऐसे अनमोल चमतकार करने वाले हैं, जिन्हें आप देखकर अपने आपको दुनिया का सबसे खुश किसमत इंसान मानेंगे। अपना मित्र, आपके सभी संबंधी या फिर कोई आपका हाथ हो सकता है और खास करके वह कोई दोस्त या आपके अडोस पडोस वाले हो सकते हैं। दोस्तों, यह बात शायद पता ना हो तो बता दें कि आपको देखकर कोई दुश्मन नहीं चलता, बलकि कोई अपना ही आपको बरबाद करने पर तुला हुआ रहता है। लेकिन यह बात भी तय है कि अब जो समय आपका शुरू होने जा रहा है, उसे आपके जितने भी दुश्मन है उन सब का सर्वनाश होगा। जी हाँ दोस्तों, अब आपको घबराने की जरूरत बिलकुल भी नहीं है क्योंकि आपके जीवन में इन दिनों स्वयम भोलेनात का आशीरवाद बना हुआ है वह आपके सभी कष्टों को हर लेंगे। जो आपके प्रती बुरा सोचते हैं, अब उनका खुद बुरा होने का समय आ चुका है। बीतने भी दुश्मन आपके पीछे गड़ा खोदने की कोशिश कर रहे हैं। भोलेनात उनके किये की सजा उन्हें जरूर देंगे और आपको सिर्फ और सिर्फ खुशियां प्रदा बाकी अगर आप इन बातों को ध्यान में रख लिए तो दोस्तों यकीन मानिये। आपकी जिंदगी में कोई भी संकट नहीं आएगा और आपका जीवन सफल हो जाएगा। अगर आपने यह वीडियो शुरू से लेकर अंत तक देख लिया तो दोस्तों आपके जिंदगी की काया पलट हो जाएगी और यह खुश खबरी सुनकर आपके हर काम में खुशियां ले आएंगे। लेकिन उससे पहले दोस्तों जो भी भोले नात के सच्चे भक्त जो हैं वो वीडियो को एक लायक अवश्य प्रदान करके साथ ही कमेंट बॉक्स में सच्चे मन से एवं सच्ची भावना के साथ जय भोले शंकर अवश्य लिखें। इससे भोले नात की कृपा आपके उपर बनी रहेंगी। वह आपके सामने किस रूप में आपकी परीक्षा लेने आजा कोई नहीं जानता तो दोस्तों आज शाम पाँच बजकर पचास मिनट सेयों में अगर कोई पागल इंसान या फिर कोई साधू बाबा या फिर गरीब ही क्यों ना हो उनकी मदद जरूर करें। उनके साथ दुर व्यवहार करने की कोशिश आप बिलकुल भी ना करें। हमेशा सब की मदद करें। किसी के प्रतिछल कपट का भावना रखें। इसके अलावा दोस्तों आप कुछ दानपुन्य भी कर सकते हैं। चाहे वह वस्त्र हो चाहे वह खाना हो। इसमें कोई रोक टॉक नहीं है क्योंकि दोस्तों आज शाम पांच बज कर पचास मिनट सेयों के अंदर भोले नात आपको हर मुकाम पर पहुँचा देंगे। इतना ही नहीं इन दिनों आपको अप्रत्याशित रूप से खोया धन भी मिल सकता है जिसे आसानी से आप अपनी सभी वित्तिय प्रतिबंध को पूरा कर पाएंगे। यह आपकी वर्तमान वित्तिय स्थिती को काफी राहत प्रदान करने वाला होगा। हालांकि इस धन को बहुत बुद्धिमान इसे खर्च करना होगा क्योंकि हो सकता है कि आपका यह धन खत्म या कम हो जाए लेकिन आपके दाइत्वों का निर्वाह पूरा हो जाएगा। बस आपको बचत के रूप में कुछ राशी रखनी चाहिए ताकि जरूरत पढ़ने पर वह कुछ काम आ सके। बस अपनी विशेशक या कौशल से लाभ प्राप्त करने की इच्छा रखने वालों के महत्व को आप स्विकार करें। इसके अलावा दोस्तों, आज आपको अपने कारिस्थल पर थोड़ी बहुत सावधान, हनी बरतनी आवश्यक है। आप यह भूल रहे हैं कि आज के आधुनिक कारियालयों में कुछ भी छुपा हुआ नहीं है। इसलिए आपको स्थितियों के मुताबिक खुद को ढालना पड़ सकता है। आज से आपको विवेक की भी जरूरत है और अगर आप उसे अंदेखा करते हैं, तो आपको अपने कैरियर के संदर्भ में कीमत चुकानी पड़ सकती है। इसलिए चौकनना रहने की जरूरत है। इसके साथ ही दोस्तों अपनी नौकरी के क्षेत्र में बदलाव लाने का यह उपयुक्त समय है। अगर आप नौकरी से संबंधित किसी दुविधा में थे, तो यह समय नौकरी में परिवर्तन लाने का समय है, जो कि आपको कुछ इस दिशा में ले जाएगा और आपके लिए फाइदे मंद होगा। इसके उपरांत भी अगर आपको कुछ जोखिम लेना पड़े, तो न सोचे, क्योंकि यह जोखिम ही आपको अंत में मददगार साबित होगा। दोस्तों, आप किसी भी कार्य को अच्छी तरह से करने में बहुत गर्व महसूस करते या अब आपके वरिष्ठ अधिकारियों के ध्यान में आएगा। भले ही कुछ अतिरिक्ट जिम्मेदारी आपको दी जा सकती है। जो कि आपके कैरियर की प्रगती के लिए नए दर्वाजे और आयाम होली साथ ही। दोस्तों आए में भी वरिध्ध की संभावना है। आपको अपने करियर को आगे ले जाने के लिए समर्पन और ध्यान को बढ़ाने की जरूरत है। जैसा कि यह समय आपका भाग्य आपके वित्तिय उपक्रम को पूरा समर्थन तो देगा ही एवं आपकी नौकरी भी काफी अच्छी रहेगी। परंतु आपको अपने धन पर थोड़ा सा नियंत्रन रखना आपके लिए और भी ज्यादा। हे मंत साबित होगा। इन दिनों आप काम और मस्ती दोनों ही कर सकेंगे। अपनी विभिन रचनाओं को जाने और सोचे कि आप उन्हें काम के साथ कैसे मिला सकते हैं। अब आप अपनी रोटियों को अपने काम के साथ मिलाकर भी देख सकते हैं, अपनी व्यावसाईक व व्यक्तिगत रूचियों को अगर आप काम के साथ मिलाकर पूरा करें तो आपको लाभ मिलेगा, इसके साथ ही दोस्तों सोच समझ कर किये गए निवेश से आज से बड़ा ल आगे कोई निवेश करने जा रहे हैं तो दोस्तों से इस संबंध में सलाह ले सकते हैं कि आपको अच्छी सलाह दे सकते हैं। आपका दिल बड़ी उपलब्धियों से भरा रहेगा। आपकी बड़ी मेहनत है और द्रढ़ता आखिरकार रंग ला रही है। यह आपके लिए उत्सव का पालन की कुछ अलग जैसी गतिविधियों में शामिल होने के लिए भी एक अच्छा समय है। बस आपको लालत से बच बचना चाहिए। बाकी सब अच्छा होगा। आज आप अपने हर काम को लेकर खुश रहेंगे। आपकी मेहनत का फल भी आपको मिलेगा। बाकी जिन कर्मचारियों को उत्पादन बोनस मिलता है वह आज किसी इनाम की उम्मीद कर सकते हैं। आपकी मेहनत को देखा जा रह है। इससे आपको आज धन लाब हो सकता है। लेकिन इसका मतलब यह नहीं है कि यह लाब मिलते ही आपालती हो जाए। ध्यान रहे कि आपके प्रयासों के लाब उडण छू हो सकते हैं। इसके उपरांत दोस्तों इन दिनों आप पब्लिक रिलेशन बनाने के लिए खूब खर्च करेंगे और इससे लोगों में आपके साथ भी बढ़ेगी। बहुत दिनों से आप अपनी छवी को लेकर चिंतित थी। आपको मलाल था कि इतना सब कुछ होते हुए भी लोगों में आपका प्रभाव कायम नहीं हो रहा था तो आपने यह ठीकी कदम उठाया है। अ इसलिए आप सोच समझ कर ही कोई फैसला लें। आपके पास अपने काम को सही तरह से आगे बढ़ाने के लिए ध्यान और योग्यता दोनों ही हैं। इसलिए फैसला लेते समय आत्म विश्वास बनाए रखें। आज की गए काम शायद जल्दी ही आपको अच्छे परिणाम देंगे। इसके साथ ही जैसा की व्यापार बहुत बढ़िया चल रहा है और लाब देखकर आप खुश हो जाएंगे तो वही व्यापार से आपकी आर्थिक स्थिती खूब मजबूत हो रही है। ये आपके लिए खुशी की बात है। हालांकि ये आपकी अपेक्षा के अन विश्य में आपको धन लाब दिलाएगा। अपने विचारों में रचनात मक्ता लाएं और ना जाने आपका कौन सा विचार आपके काम आ जाए। सोच समझ कर ही कोई योजना बनाएं और उस पर आज ही काम शुरू कर दें। इससे लंबे समय तक आपको लाब मिलेगा जै अवसाइक अवसर मिल सकता है। अपनी आखें खुली रखें क्योंकि यह अवसर कहीं से भी आ सकता है। आपकी मेहनत और सोच समझ कर बनाई गई। योजना ने आपको आपके आगे के कैरियर के लिए तैयार कर दिया है। यही वह समय है जहां आपके व्यापार में आपको अपना उत्पादन और अधिक करना होगा। काम बहुत आ रहा है। इसलिए समझदारी से उनका चुनाव करें। आप अच्छा करेंगे। बाकी दोस्तों स्वास्थे की बात करें तो जब तक आप अपने शारीरिक स्वास्थे के लिए एक सक्रिय घंटा नहीं निक लिए अपने सांस लेने के तरीके पर गौर करें और फिर यह देखें कि आपकी बात या प्यार करने के तरीके पर क्या प्रभाव पड़ता है। आपके लिए इस समय सबसे अच्छी एक्सरसाइज योग है। वैसे तो दोस्तों आप कई कारणों से अपने फिटनेस और पर आप आएंगे। ऐसा हो सकता है कि आप मन से वापस उसी कार्यक्रम को न अपनाना चाहते हो। लेकिन आपको यह बहुत अच्छे से पता चल जाएगा कि अपने स्वास्थे को नजर अंदाज करना आपके लिए कितना महंगा साबित हो रहा है। अपने पहले वाले चिंताओं और कई तरह के दबावों के कारण आप पिछले कुछ समय से परेशान हैं, उनसे राहत पाने के लिए आधा तनिक उपायों और तरीकों का सहारा लें। इससे आपको बहुत फाइदा होगा। यहां तक कि जीवन के प्रती आपका नजरिया भी बदल जाएगा। किसी फिटनेस कार्यकरम में अपना नाम दर्ज करा लें और आप पाएंगे कि फाइदे मंद होने के साथ साथ कुछ अभ्यास कर लेना आपके लिए मुश्किल नहीं रहेगा तो वही लव लाइफ में यह समय ऐसा होने वाला है जो कि आपकी लव लाइफ की बदलने वाली जी हाँ दोस्तों इन दिनों आपकी मुलाकात एक ऐसे बेहतरीन व्यक्ति से हो सकती है जिससे मिलने के बाद आपकी लव लाइफ को एक नया मोड मिलेगा दोस्तों एक बात जान ले कि अपने अहंकार को दूर रखकर परेशानियों का सामना करना सच्चे साथी की निशानी जैसा कि आज पर आपका भाग्यशाली दिन है इसलिए अपने इस दिन से कुछ फुरसत के पल निकाले अपने विचारों का समर्थन दुनिया भी करेगी खास कर वह लोग जो आपके लिए सब कुछ है अपनी प्रेमिका को खुश रखेंगे तो आपकी चाहत का बगीचा ऐ ऐसे ही हरा भरा रहेगा थोड़े से ही ध्यान से देखने पर आप अपने आसपास से बहुत सारी चीजें पाएंगे और यह ज्यान आपके लिए लाबकारी सिद्ध होगा आप किसी ऐसे व्यक्ति से भी मिल पाएंगे जिसके विचार आपसे मिलते हैं और यहीं से एक नया अध्याय आपकी बहतर लव लाइफ के लिए शुरू होगा और यह दोस्ती प्यार में बदलेगी बाद में एक संबंध में भी जुड़ सकती है दोस्तों जैसा कि यह समय आपके लिए और भी बहुत खास रहेगा क्योंकि आप जिंदगी में पहली बार प्यार को आध्यात है तो आप सही समय का इंतजार कर सकते हैं वही आप अपने पुराने दोस्त के रूप में अपना प्यार पा सकते हैं उसके लिए आपके जजबात काफी दिनों से सुलगते रहे हैं पर आज उस रिष्टे का रूप देने और बढ़ाने की कोशिश सफल होगी दोस्तों आज आप अपने रहस्यमई प्रेमी से भी मिलेंगे जिससे मिलने के लिए आप बेहद उत्सुख थे आप सपनों के समुद्र में गोते खा रहे हैं और इसमें बेहद खुश हैं अपने प्रेमी का प्यार आपको नई दुनिया मिली जाएगा आपका प्रेमी ही नहीं बलकि आपके दादा नाना भी अभी आपका पूरा सहयोग करेंगे आज से आप भावनात्मक स्थिर्ता का आनन्द लेंगे क्योंकि आप अपने प्रियतम से नजदीकियां महसूस करेंगे शांति पूर्ण रोमांटिक जीवन के लिए अपने प्रेमी से विचारों को साज़ा करें अपने रिष्टे के बारे में अपनी उग्र भावनाओं को दबाए शांत रहें और आगे की योजना बनाएं एक ही हमेशा याद रखें कि रिष्टा दिल से होना चाहिए शब्दों से नहीं नाराजगी शब्दों में होनी चाहिए मन में नहीं दोस्तों अपने करिश में से आप किसी को भी अपना दीवाना बना सकते हैं बस आत्म विश्वास की कमी ना आने दे रिष्टों में आप पूरी तरह से ही इमानदार हैं और आपके साथ ही को आप पर यकीन है और यही आपकी सबसे बड़ी जीत है आज पूरी तरह से तैयार होकर अपने लक्ष और मिशन पर काम करें कोई भी समस्या आए तो निराश ना हो अपने आपको प्रोटसाहित करने और सफलता हासिल करने के लिए यह समय बढ़िया है इस अहम मौके पर अपने जोडिदार की भी सलाह लेना न भूलें और दोनों मिलकर सफलता का मजा लें जैसा कि आज का दिन रोमांच से भरपूर होगा अपनी प्रतिभा और रचनात्मक्ता के कारण आप सब के पारी हैं और आकर्शन का केंद्र भी यही वह खूबियां हैं दिल से अपनी आपकी मुहबबत के दिल में जगह बनाई है इसके अलावा यह समय काफी सारी बातें आपके ध्यान देने योग्य होगी जिससे आपका सब पर ध्यान लगाना मुश्किल होगा ज्यादा तनावना खाली बैठ कर शांती से निर्णय के बारे में सोचें और उसके अनुसार कार्य करें बाकी इन दिनों आप एक पुराने दोस्त से मिल सकते हैं कोई जानकर आपके सामने एक दिल्चस्प प्रस्ताव भी रख सकता है जिसको जानकर आप लाला एक हो सकते हैं परंतु सोच समझ कर निर्णय दोस्तों चाहत में आगे बढ़ने से पहले सोच लें कि आपके लिए प्यार या पैसे में से किसकी एहमियत अधिक है प्रस्तों चाहत में उन्हें आपकी सहायक की जरूरत पड़े इसलिए तैयार रहें आपके दोस्त आपकी शक्ती प्रतिभा और दक्षता को भी बढ़ाएंगे आपके साथ ही आपको प्रेरित करेगा और आपके आत्म विश्वास को बढ़ाएगा बदले में अपने प्रेमी से प्यार अब केयर करें और उसके प्रति समर्पित रहे स्वास्थे का खहयाल रखें नहीं तो लेने के देने पड़ सकते हैं आज आप अपना धन धार्मिक कारियों में लगा सकते हैं जिससे आपको मांसिक शान्ती मिलने की पूरी संभावना है ऐसे मुद्दों पर बात करने से बचें जिनको लेकर प्रियजनों से वाद विवाद होने की संभावना है आप आज प्रेम पूर्ण मनो भाव में होंगे इसलिए अपने प्रिय के साथ कुछ अच्छा समय बिताने की योजना बनाएं दफ्तर में शांत और संतुष्ट सोच आपके मन को उत्साहित रखेगी भविष्य की योजनाओं के लिए आपको नए संपर्क बनाने की जरूरत है वे करियर की तरक्की में बहुत मददगार रहें जो समस्याएं आपको परेशान कर रही हैं उन्हें हल करने के लिए होश्यारी, चतुरता और कूट नीती के दाव पेंचों की जरूरत है भाई बहनों की मदद से आज आपको आर्थिक लाभ मिल पाएगा अपने भाई बहनों की सलाह लें आपके माता-पिता की सेहत पर ज्यादा ध्यान दिये जाने की जरूरत है प्यार एक ऐसा जजबा है जिसे न सिर्फ महसूस किया जाना चाहिए बलकि अपने प्रिय के साथ बांटना भी चाहिए कामकाज में थोड़ी मुश्किल के बाद आपको दिन में कुछ अच्छा देखने को मिल सकता है आपको अपने दाइरे से बाहर निकल कर ऐसे लोगों से मिलने जुलने की जरूरत है जो उची जगहों पर हो यह दिन शादी शुदा जिन्दगी के सबसे खास दिनों में से एक रहेगा अवसाद के खिलाफ आपकी मुस्कान परेशानी से उबारने वाली रहेगी आप ऐसे स्रोच से धन अरजित कर सकते हैं जिसके बारे में आपने पहले सोचा तक न हो नए पारिवारिक व्यवसाय को शुरू करने के लिए शुभ दिन है इसे सफल बनाने के लिए दूसरे सदस्यों की भी मदद लें आपको अपने प्रिये के साथ समय बिताने की जरूरत है ताकि आप दोनों एक दूसरे को अच्छी तरह से जानव समझ सकें आपको अपने भागिदार को आपकी योजना से जुढ़े रहने के लिए मनाने में दिक्कत होगी पैसा, प्यार, परिवार से दूर होकर आज आप आनंद की तलाश में किसी आध्यात्मिक गुरू से मिलने जा सकते हैं यह दिन आपके जीवन साथी का बेहतरीन पहलू आपको दिखाने वाला है आज का दिन आपके लिए उर्जा से भरा दिन नहीं है और आप छोटी-छोटी बातों पर जुझलाएंगे आप उन योजनाओं में निवेश करने से पहले दो बार सोचें जो आज आपके सामने आई हैं घर को सजाने समवारने के लिए अपने खाली समय का उपयोग करें इसके लिए आप परिवार से सराहना पाएंगे आपकी मुलाकाता एक ऐसे दोस्त से होगी जिसे आपका खयाल है और जो आपको समझता भी है काम काज में आ रहे बदलावों के कारण आपको लाभ मिलेगा आज रात को जीवन साथी के साथ खाली वक्त बिताते समय आपको लगेगा कि आपको उन्हें और भी वक्त देना चाहिए आज आप अपने जीवन साथी के साथ कुछ बेहतरीन पल गुजार सकेंगे अपने मानसिक स्वास्थे पर ध्यान दें जो आध्यात्मिक जीवन के लिए आवश्यक है मस्तिश्क जीवन का द्वार है क्योंकि अच्छा बुरा सब कुछ इसी के माध्यम से आता है यही जिन्दगी की समस्याएं दूर करने में सहायक सिद्ध होता है और सही सोच से इनसान को आलोकित करता है दीरगावधी मुनाफे के नजरिये से स्टॉक और म्यूचुल फंड में निवेश करना फायदे मंद रहेगा पारिवारिक सदस्य या जीवन साथी तनाव की वजह बन सकते हैं शाम के लिए कोई खास योजना बनाएं और कोशिश करें कि यह ज्यादा से ज्यादा रुमानी हो कुछ लोगों को व्यापारिक और शैक्षिक लाभ मिलेगा एकांत में वक्त बिताना अच्छा है लेकिन आपके दिमाग में कुछ चल रहा है तो लोगों से दूर रहकर आप और ज्यादा परेशान हो सकते हैं इसलिए आपको हमारी सला है कि लोगों से दूर रहने से बहतर होगा किसी अनुभवी शख्स से अपनी परेशानी के बारे में बात करें पिछला घटना क्रम कुछ ऐसा रहा है कि आपका आत्म विश्वास डगमगा गया है इसके चलते आज कोई भी काम खूशी से और संतोष जनक धंक से पूरा नहीं हो पाएगा कोई ऐसा भी मिलेगा जिसकी नकारात्मक टिपणियों से आप और भी निराश महसूस करेंगे लेकिन चिंता ना करें यह अस्थाई चरण है और आप जल्दी ही अपना आत्म विश्वास वापस पालेंगे आपकी नजर दिन प्रतिदिन कमजोर होती जा रही है आपकी लव लाइफ में रोचक समय चल रहा है जिन्होंने अभी किसी के साथ अपने संबंध की शुरुआत की है उन्हें इसे मजबूत बनाने के तरीकों के बारे में सोचना चाहिए आप दोनों प्यार और प्रतिभार दोनों को ही एक साथ बहुत अच्छे से लेकर चल सकते हैं अपने भविश्य के बारे में सोच खुली रखें लेकिन अभी कोई योजना निश्चित न करें केवल समय के साथ चलते जाई आपको काफी समय से अपने सहकर्मियों की मदद मिल रही थी परन्तु अब समय ये मदद लोटने का है अब आप अपने किसी सहकर्मी की मदद कर सकते हैं जिससे आपकी स्थिती आपके कार्याले में और ददर्धता से मजबूत होगी और आपकी लोक प्रियता बरहेगी हो सकता है आज आपको देर तक कार्य करना पढ़्धे पर ये आपके लिए सहायक ही सिद्ध होगा लंबे समय के बाद आज आपको रहत महसूस होगी किसी महत्वपूर्ण खबर से खुशी मिलेगी यदि माता पिता हैं तो बेटे बेटी के लिए सुयोग गिवर मिल सकता है किसी लंबित अदालती मामले का फैसला आपके पक्ष में हो सकता है करियर के मामले में छोटे से प्रयास से बढ़्धी सफलता मिलनी तय है आज से जिंदगी वापस पट्री पर आती दिख रही है प्रियजनों के साथ खुश रहे आपके लिए अब स्वास्थ्य संबंधी मसले बहुत महत्वपूर्ण है अपने मन को अपने लिए सर्वोत्तम फिटनेस कारेक्रम निश्चित करने दे आपके पास अपने सभी मनपसंद व्यंजन खाने के कई मौके आएंगे लेकिन अब अपने खाने को लेकर काफी सावधान रहे नहीं तो खाने का आनंद लेने के स्थान पर आप पाचन तंत्र से जुड़ी तकलीफों को भी नियोता दे सकते हैं आपके लिए वर्तमान स्थिती काफी मुश्किल भरी है लेकिन सहन करने के अलावा आपके पास कोई रास्ता नहीं है आज भी आपके पार्टनर से आपकी लड़ हाई हो सकती है और अगर स्थिती अधिक खराब हुई तो अलग होने की नौबद भी आ सकती है लेकिन आपको शांत बनाए रखनी होगी क्योंकि यह अस्थाई चरण है खुद पर अपने अहंकार को हावी न होने दे आगे बरहकर बातचीत से अपने पार्टनर के साथ सब गिले शिकवे हमेशा के लिए दूर कर ले धन से संबंधित कुछ समस्याएं आ सकती है प्रद्योगिकी का समावेश करना होगा और वो आप पर निर्भर करेगा कि आप उसका कितना फाइदा उठा सकते हैं क्योंकि वह आपके मेहनत और उस प्रद्योगिकी के आज के समय में महत्व पर भी निर्भर करेगा आज आप व्यावाहारिक्ता की अपेक्षा रखने वाले कई मुद्दों में भावनात्मक व्यावाहार करेंगे स्पष्ट सोच रखते हुए यह समझने की कोशिश करें कि आपकी इच्छाएं क्या है और आपके लिए अच्छा क्या है आपके भीतर कुछ ऐसी भावनाएं पैदा हो सकती है जो आपको कुछ सीमाएं लांगने के लिए उकसा सकती है ऐसी कोई भी फैसला लेने से पहले सब को सूचित कर दें आज आपकी सेहत में कोई अप्रत्याशित बदलाव आ सकता है लेकिन अपनी जबरदस्त मानसिक शक्ती और संकल्प क्षमता के चलते आप किसी भी प्रकार की स्थिती से बहु भी निपट सकते हैं आपको आज दिन में बहुत शारीरिक श्रम करने वाले काम करने पड़ियाट सकते हैं लेकिन आप आसानी से समय रहते उन्हें पूरा कर पाएंगे आप से किसी और को भी स्वास्थ्य कर आदतें अपनाने की प्रेरणा मिलेगी केवल दिन के अंत में अपनी मनपसंद गतिविधी के साथ मनोरंजन करना न भूलें आप आज अपने पार्टनर के लिए अपना प्यार काफी खर्चीले तरीके से सार्वजनिक रूप से दिखा सकते हो आप अपने पार्टनर की उपलब्धियों का जश्न मनाने के लिए एक सर्प्राइज पार्टी भी रख सकते हो इन योजनाओं में छोटी मोटी बाधाएं आ सकती हैं लेकिन आपके पार्टनर को उनकी खुशी में आपके शामिल होने और आपके गहरे प्यार को लेकर कोई संदेह नहीं रह जाएगा आप अपने कार्यों को करते हुए धैर्य रखते हैं पर आज आप में अधिकार की भावना रहेगी आपको ये एहसास करने की जरूरत है कि चीजें अपनी गती से आगे चलेंगी और ज्यादा पाने की चाह आपको पीछे की ओर धकेल सकती है आप में हमेशा धैर्य की भावना रही है और हमेशा से निर्धारित मार्ग की तरफ आप अग्रिसर रहे हैं आपको ये याद करने की जरूरत है कि क्यों आप इस पत्थ पर आगे की और बड़े थे और उसी पत्थ पर आगे बरहते रहे आपने किसी पर्योजना में अपना काफी समय और प्रयास लगाए हैं और आपको अब इसका फल मिलना शुरू हो जाएगा दूर द्रिष्टी के साथ साथ आपके द्रड संकल्प और प्रयास भी रंग लाए हैं आप कुछ नए बदलाव करना चाह रहे हैं लेकिन वित्ती ये बाधाएं हैं आज आप सीमित साधनों से ही इन कामों को पूरा करने के स्रजनात्मक तरीके खोज लेंगे आज आप काफी आवेग में रहेंगे और आपका स्वास्थ्य और फिट रहने की इच्छा भी इसका अ आ जाए या आप अधिक ठक जाएं सारा मानसिक तनाव धुल जाएगा आप उर्जा से भरे और खुद को हर स्थिति के लिए तयार पाएंगे अगर आप अपने लिए बिलकुल परफेक्ट आदमी ढूनना चाहते हैं तो न ढूनें कई बार हम फिल्मों में देखकर अपने कम कर लें तो आपको अपनी रूची का कोई मिल ही जाएगा ये समय अपने सहकर्मियों का उत्साह बरहाने का समय है आप पिछले कुछ समय से उपेक्षित महसूस कर रहे हैं लेकिन आज आप पर सबका ध्यान आएगा लाइम लाइट आप पर रहेगी और आप आसानी से इस अवसर का लाब उठा कर खुद को साबित कर पाएंगे यह किसी नए दोस्त के मिलने पुराने के सामने आने या कार्यस्थल की किसी स्थिती से संबंधित भी हो सकता है आज आपकी सेहत अच्छी रहेगी पिछले कुछ समय से हो रही परेशानिया भी आज कोई तकलीफ नही काफी बर सकती है आप काफी साहसिक हैं और यही कारण है कि आपने एक ब्लाइन डेट का जोखिम लिया है यह एक बेकार और परेशानी भरी डेट साबित होगी बारिश के कारण आपको एक ही जगह रुक कर रहना होगा हालांकि जल्दी ही बारिश खत्म भी हो जाएगी और यह आदमी भविश्य में आपसे कभी दुबारा नहीं मिलेगा शांती रखें कोई खूबसूरत और आकरशक आपकी जिंदगी में जल्दी ही आने वाला है आज के दिन उधार दिये हुए पैसे आपको वापस मिल सकते हैं आज के दिन आप एक ऐसे व्यक्ति से भी मिल सकते हैं जिसे आप पहले से जानते हो और वो आपकी काफी हद तक आपकी भविश्य में आए को बढ़ाने में मदद कर सकता है और यहां तक कि यह व्यक्ति आपको अच्छी आए वाली नौकरी दिलाने में भी मदद कर सकता है जिससे आगे चलकर आपके करियर की दिशा भी परि भूती तो होगी, परंतु यह देखना होगा कि यह साजेदारी कितनी सफल होगी, किसी अप्रत्याशित श्रोत से समर्थन सहायता प्राप्त हो सकती है। हाला कि यह अवसर बहुत कम समय तक ही मिलेगा, इसलिए आपको जल्दी ही फैसला लेना होगा, आप काफी सخت हैं और अपने खाने और एक्सरसाइज के मामले में हद से गुजर जाते हैं, यह भी ध्यान रखें कि अपने शरीर को सामानने से अधिक तकलीफ देने से और भी कई समस्याएं पैदा हो सकती हैं, इसी लिए शान्ती से ही आगे बरना ठीक होगा, आपको यह सब करना शुरू में थोड़ा सा अजीब लगेगा, लेकिन आप कर पाएंगे, अगर आप अपने शरीर को उसकी सामान्य सीमा से अधिक तकलीफ देना बंद कर दें, तो यह समझ ल पर विश्वास कर पाना भी मुश्किल लगेगा, आपको अपने संबंध से एक छोटा सा ब्रेक लेकर उन कारणों के बारे में गहराई से सोचना चाहिए, जिसने आपको यह सोचने पर मजबूर किया है, इस सोच विचार के बाद आपको काफी राहत महसूस होगी, और तथा अपने पार्टनर के बारे में विश्वस्त अनुभव करेंगे, आज आपके कार्याले में आपके और औरों के विचारों में भिन्नता रहेगी, चाहे वह आपका सहकर्मी, उच्च अधिकारी या आपका मालिक हो, चाहे वह कोई भी हो, पर निश्चय ही ये आपके स् प्रतिकूल प्रभाव डालेगा दोस्तों फिर मिलते हैं नए वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद